नमस्कार, राम राम साई, काई हाल चाल है जीवड़ा थाका। आशा और उम्मीद करूं कि मारा पढ़ाई का सगला शौकीन जीवड़ा बढ़िया है, मस्त है और मजे में है। क्या चाले सा थाकी तैयारी है, बढ़िया चाले। चलो आज साथियों इस क्लास में राजस्थान जीके के कुछ सवाल है जो हम करेंगे, तो सभी साथी जुड़ जाएं। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लें। पहला सवाल है कि राजस्थान के निम्नलिखित में से किस शहर को मत्स्य नगर के नाम से भी जाना जाता है? फिश सिटी। राजस्थान के किस शहर को मत्स्य नगर या फिश सिटी कहा जाता है साथियों? बिल्कुल इजी सवाल है। देखो, अजमेर, अलवर, बीकानेर या उदयपुर। उदयपुर को क्या कहते हैं साथियों? उदयपुर को कहते हैं झीलों की नगरी। सर्वाधिक झीलें कहां पर है? उदयपुर में है, इसलिए उदयपुर को झीलों की नगरी कहा जाता है। ठीक है, हाँ। अजमेर का प्राचीन नाम क्या मिलता है बताओ देखें। अजमेर का प्राचीन नाम अजयमेरु मिलता है। क्या मिलता है साथियों? अजयमेरु। और मत्स्य नगर कहा जाता है अलवर को। किसको कहा जाता है जीवड़ा? अलवर को कहा जाता है। तो जो साथी भी आंसर कर रहे हैं अलवर, उन सभी का यहाँ पर राइट आंसर आ चुका है। सेकंड सवाल आपके सामने आ चुका है, बहुत ही शानदार सवाल है कि निम्नलिखित में से डीग जिले के साथ किन राज्यों की अंतर्राज्यीय सीमा लगती है? नया जिला बना है डीग, डीग भरतपुर से अलग होकर बना है ना, हाँ। तो डीग जिले के साथ में किन राज्यों की सीमा लगती है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश गुजरात, मध्य प्रदेश गुजरात, उत्तर प्रदेश और हरियाणा। जल्दी से कमेंट करो देखें। तो साथियों डीग के साथ में सीमा लगेगी अपनी उत्तर प्रदेश और हरियाणा की। तो जो साथी डी आंसर दे रहे हैं उन सभी का राइट हो जाएगा, बिल्कुल सभी का करेक्ट है। राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक डांग भूमि है? राजस्थान के कौन से जिले में सर्वाधिक डांग भूमि पाई जाती है? करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर या कोटा? सर्वाधिक डांग भूमि वाला जिला कौन सा है साथियों? जल्दी से कमेंट करो देखें किस किस का राइट आता है। तो राइट आंसर हो जाएगा करौली। कौन सा जिला है इनमें से? करौली जिला है। करौली डांग की रानी जिसे कहा जाता है, हैं? चलो नेक्स्ट अगला सवाल देख लेते हैं। राजस्थान के किस प्रदेश में वर्टिसोल समूह की मृदा मिलती है? कौन से प्रदेश में क्षेत्र में वर्टिसोल समूह की मिट्टी पाई जाती है? जयपुर, दौसा, अलवर, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, झालावाड़, बारा और बूंदी, सिरोही, पाली और राजसमंद। जल्दी से कमेंट कर दो देखे जिस भी विद्वान साथी को उत्तर आ रहा है।
साथियों वर्टिसोल मृदा पाई जाती है झालावाड़, बारां और बूंदी जिलों में। तो जो साथी सी आंसर दे रहे हैं उन सभी विद्वान साथियों का यहाँ पर करेक्ट आंसर आ चुका है। अगला सवाल है कि किस प्रकार के वन राजस्थान राज्य के अधिकतम क्षेत्रफल को आच्छादित करते हैं? राजस्थान के अधिकतम क्षेत्र में किस प्रकार के वन है वो पाए जाते हैं? सूखे सौगात वाले वन, एनोगोसिस पेंडुला वन, मिश्रित पर्णपाती वन या बोसवेलिया वन। अधिकतम क्षेत्रफल में राजस्थान में किस प्रकार के वन है वो पाए जाते हैं साथियों? तो ध्यान रख लेना, मिश्रित पर्णपाती वन पाए जाते हैं। किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? मिश्रित पर्णपाती वन। सर्वाधिक वनों वाला जिला कौन सा है राजस्थान का? सर्वाधिक वनों वाला जिला है राजस्थान का उदयपुर जिला। अगला सवाल है कि राजस्थान में काष्ठ जीवाश्म उद्यान किस स्थान पर स्थित है? ये देखो कई बार एग्जाम में आ चुका है। राजस्थान में काष्ठ जीवाश्म उद्यान किस स्थान पर है साथियों? गढ़सीसर, आकल, तनोट या लोदरवा। ये सारे देखो स्थान कहां पर है? जैसलमेर में है, है ना। तो काष्ठ जीवाश्म उद्यान कहां मिलता है? आकल। किस स्थान पर है? आकल जैसलमेर में है। तो बी आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। जो साथी बी उत्तर दे रहे हैं उन सभी का राइट है। अगला सवाल है कि जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में जनसंख्या वृद्धि दर से संबंधित कौन सा कथन सही है? जनसंख्या वृद्धि दर, एक बार जनसंख्या जरूर पढ़ लेना पशु परिचर वाले साथी, पशु गणना और जनगणना दोनों पढ़ लेना है ना, क्योंकि यहां से सवाल है वो अपना एग्जाम में पूछा ही जाएगा। सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर बाड़मेर जिले में दर्ज की गई है 2011 के अनुसार। न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर गंगानगर जिले में दर्ज की गई। राज्य की औसत जनसंख्या वृद्धि दर 21.3% दर्ज की गई। उपरोक्त सभी कथन क्या है? सत्य है। सभी कथन क्या हो जाएंगे भाई? सत्य हो जाएंगे। तो डी आंसर अपना यहां पर राइट होगा। अगला सवाल है कि आदिवासी द्वारा पहने जाने वाला सबसे प्राचीन वस्त्र कौन सा है? आदिवासी जनजाति जो पहनती है, हाँ, आदिवासियों का सबसे प्राचीन वस्त्र कौन सा है, यही पूछा गया है। नांदना, कटकी, लुगड़ा या चुंदड़। आदिवासी जो महिलाएं पहनती है सबसे प्राचीन पुराना वस्त्र, कमेंट करो देखे जल्दी से। तो कौन सा हो जाएगा? नांदना। जो साथी नांदना ए बता रहे हैं उन सभी का यहां पर राइट आंसर आ चुका है। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है कि HPCL Rajasthan refinery limited को वर्ष में निगमित किया गया 2012, 13, 2014 या 2015 में।
HPCL Rajasthan refinery limited HRL को किस वर्ष निर्मित किया गया? तो इसे किया गया साथियों 2013 में। कब किया गया? सन 2013 में किया गया। सही समूह को चिन्हित कीजिए, कौन सा युग्म यहां पर सही दे रखा है? खेत जड़ी नहीं खेतड़ी है। कौन सा है साथियों? खेतड़ी। खेतड़ी सिंगाना तांबा, राजपुरा दरीबा सोना, जामरा कोटड़ा लोहा ऐसग, डाबला सिंगाना बेराइट। देखो खेतड़ी सिंगाना में क्या निकलता है भाई? तांबा निकलता है। तो को क्या हो जाएगा? ए आंसर अपना राइट हो जाएगा। खेतड़ी सिंगाना में तांबा, ए आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। माउंट आबू में निम्न में से कौन सा जैन मंदिर स्थित है? माउंट आबू सिरोही, माउंट आबू सिरोही में कौन सा है? कामाख्या, दिलवाड़ा, महावीर का, रणकपुर जैन मंदिर। तो माउंट आबू में है आपका दिलवाड़ा जैन मंदिर। कौन सा है? दिलवाड़ा जैन मंदिर है। बी आंसर अपना क्या हो जाएगा यहाँ पर? करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में से कौन सा एक राजस्थान में अजमेर को बीकानेर से जोड़ता है? कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है जो अजमेर को बीकानेर से जोड़ता है? NH national highway NH 89 कौन सा हो जाएगा? एनएच 89 हो जाएगा। तो जो साथी ए बता रहे हैं उन सबका यहां पर राइट हो जाएगा। भारत सरकार के टिड्डी चेतावनी संगठन का क्षेत्र केंद्र निम्न में से किस जिले में है? टिड्डी चेतावनी संगठन का क्षेत्र केंद्र केंद्र किस जिले में है? गंगानगर, बीकानेर, बाड़मेर या जोधपुर में? तो भारत सरकार का है, टिड्डी आती है उस चेतावनी संगठन एक केंद्र बनाया गया है जो कि जोधपुर में है। कहां पर है? जोधपुर में। राजस्थान के पशुधन की थार पारकर नस्ल जुड़ी है। पशुओं की थार पारकर नस्ल, घोड़े की, ऊंट की, बकरी की या गाय की? थार पारकर नस्ल किस जानवर की है बताओ देखें। तो सभी को पता होगा थार पारकर अपनी नस्ल है साथियों गाय की, गोवंश की नस्ल है थार पारकर, है ना। तो डी आंसर जो भी साथी बता रहे हैं उन सबका यहाँ पर राइट हो जाएगा।
राजस्थान सरकार द्वारा Rajasthan wind and hybrid energy policy 2019 किस तिथि को जारी की गई? राजस्थान सरकार द्वारा Rajasthan wind and hybrid energy policy 2019 कब जारी की गई? तो यह जारी की गई साथियों 18 दिसंबर 2019 को। कब की गई? 18 दिसंबर 2019 को जारी की गई। तो जो विद्वान भी आंसर दे रहे हैं उन सबका राइट हो जाएगा। अगला सवाल आ चुका है आपके सामने, राजस्थान के किस जिले में कांच उद्योग स्थापित हुआ? धौलपुर, डूंगरपुर, सिरोही या चित्तौड़गढ़? कांच उद्योग राजस्थान के किस जिले में? धौलपुर जिले में। तो जो साथी ए बता रहे हैं धौलपुर, उन सबका यहां पर करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल है कि आस्था योजना का संबंध किससे है? कौन सी योजना है आस्था योजना? विशेष योग्यजन, अनुसूचित जातियों के विद्यार्थियों से, जनजाति क्षेत्रों की महिलाओं से, जोगियों के निवासियों से, झोंपड़ियों में रहने वाले जो निवासी है। तो आस्था योजना का संबंध है साथियों विशेष योग्य जन से, जो विकलांग है उनके लिए है आस्था योजना। जालोर के शासक एवं अलाउद्दीन खिलजी के मध्य संघर्ष की जानकारी किस ग्रंथ से प्राप्त होती है? पद्मावत, दलपत विलास, कान्हड़देव प्रबंध या हमीर हट। जालोर के शासक कान्हड़देव और अलाउद्दीन खिलजी के बीच में एक युद्ध हुआ था 1311 में। जालोर का दुर्ग जीता था अलाउद्दीन खिलजी ने। तो इसमें की जानकारी साथियों मिलती है कान्हड़देव प्रबंध में। एक ग्रंथ है जिसका नाम है कान्हड़देव प्रबंध, जिसमें इसकी जानकारी का मिलती है, उल्लेख इसका मिलता है पूरा। निम्नलिखित में से किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी कहा? सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी कालीबंगा को किसने कहा? जी एच ओझा, श्यामलदास, दशरथ शर्मा, दयाराम साहनी के द्वारा। तो ये कहा था साथियों दशरथ शर्मा ने, इतिहासकार हुए थे दशरथ शर्मा, इनके द्वारा कहा गया। किस पुरातात्विक स्थल को धूलकोट के नाम से जाना जाता है? नमाना, बागोर, आहाड़ या नागदा? किस पुरातात्विक स्थल को धूलकोट के नाम से जाना जाता है? नागदा उदयपुर में है, आहाड़ उदयपुर में है, बागोर भी उदयपुर में है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट करो, देखें किस किस का राइट आता है। बिल्कुल सभी का आहाड़, आहाड़ उदयपुर। जो साथी सी बता रहे हैं उन सब का यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा मंडोर के प्रतिहारों के इतिहास की जानकारी देता है? मंडोर के प्रतिहारों के इतिहास की जानकारी कहां से प्राप्त होती है साथियों? कौन? संभोली अभिलेख, घटियाला अभिलेख, बीजापुर अभिलेख या अर्थोना के अभिलेख से? तो मंडोर के प्रतिहारों के इतिहास की जानकारी मिलती है घटियाला अभिलेख से। ये हम पढ़ चुके हैं राजस्थान इतिहास में थ्योरी की क्लास में, जो अपने ऐप के अंदर जो क्लासें चल रही है, हाँ जिसने नहीं देख रहे हैं वो देख लेना, Study Exam Academy ऐप कर ले, डाउनलोड कर लेना, उसमें पूरी थ्योरी की क्लासें चल रही है, तो वहां से आप देख लेना पूरी थ्योरी, है ना। राजस्थान के सुदूर दक्षिणांचल की मैं अरावली की सुरम्य में पहाड़ियों के बीच स्थित बांसवाड़ा की स्थापना किसने की? बांसवाड़ा की स्थापना किसने की, सीधा सवाल है। महारावल जगमाल सिंह, अजयपाल चौहान, महाराजा सवाई माधो सिंह प्रथम, रावल वीर सिंह ने। तो इसकी स्थापना महारावल महारावल जगमाल सिंह के द्वारा की गई। ए आंसर अपना राइट हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का राजपूताना में आरंभ कहां से हुआ? नसीराबाद, अजमेर, एरिनपुरा या आहुआ? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जिसकी शुरुआत राजपूताना में कहां से हुई? ये देखो सबसे इजी सवाल है और पूछा भी जाता है कई बार। ये नसीराबाद छावनी से हुई थी साथियों, नसीराबाद अजमेर, हाँ, इस छावनी के सैनिकों ने की थी। तेरहवीं नेटिव इन्फेंट्री के जो सैनिक थे, पंद्रहवीं। बिजोलिया के किसान आंदोलन को गांधी जी ने आशीर्वाद दिया। बिजोलिया किसान आंदोलन के किसानों को गांधी जी ने आशीर्वाद कब दिया, सहयोग कब किया? 1920 के नागपुर अधिवेशन में, दिल्ली अधिवेशन, अहमदाबाद अधिवेशन या मुंबई अधिवेशन? तो गांधी जी ने दिया था 1920 का जब नागपुर का अधिवेशन था उस समय। तो जो साथी ए बता रहे हैं नागपुर अधिवेशन, उन सबका करेक्ट होगा। मोतीलाल तेजावत सर्वाधिक योग्य नेता माने जाते हैं किसान आंदोलन के, मजदूर आंदोलन, भील आंदोलन या छात्र आंदोलन के? मोतीलाल तेजावत साथियों इनको माना जाता है भील आंदोलन के नेता, भीलों के नेता माना जाता है। एक आंदोलन हुआ था, एक ही आंदोलन, एक ही आंदोलन का जनक इनको मोतीलाल तेजावत को कहा जाता है। निम्नलिखित स्थानों के आगे उनसे संबंधित किले और दुर्गों के नाम का कौन सा युग्म सही है?
पहला देखो जैसलमेर, जैसलमेर में कौन सा दुर्ग है? मेहरानगढ़, ये गलत हो जाएगा। मेहरानगढ़ का दुर्ग जैसलमेर में नहीं है। मेहरानगढ़ का दुर्ग कहां पर है साथियों? जोधपुर में। तो पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। यहां पर देखो सही युग्म बताना है, सही कौन सा है? जोधपुर, जोधपुर में जूनागढ़ ये गलत हो जाएगा क्योंकि जोधपुर में तो मेहरानगढ़ का किला है। जूनागढ़ कहां पर है? जूनागढ़ का ये बीकानेर में है। कहां पर है? बीकानेर में। शेरगढ़ का किला कोशवर्धन, तो शेरगढ़ कोशवर्धन शेरगढ़, ये आपका सी आंसर है, ये राइट हो जाएगा। शेरगढ़ बारह में है ना, बारह जिले में। बीकानेर में, बीकानेर में सोनारगढ़, ये भी अपना क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। सोनारगढ़ ये जैसलमेर में है। कौन सा किला? सोनारगढ़ का। जैसलमेर का किले को कहा जाता है सर्वाधिक बुर्ज वाला किला है। इसमें कितने बुर्ज है? निन्यानवे बुर्ज है, ध्यान रख लेना। सोनारगढ़ का सोनलगढ़ जो किला है जैसलमेर का, ये सर्वाधिक बुर्जों वाला है, 99 बुर्ज है। राजस्थान का दूसरा, दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है जिसमें सबसे ज्यादा लोग रहते हैं, है ना। और सबसे बड़ा पहला लिविंग फोर्ट है चित्तौड़गढ़ का दुर्ग, दूसरा अपना है सोनारगढ़ जैसलमेर का जो दुर्ग है। तो सी आंसर राइट हो जाएगा जो यहां पर सही दिया हुआ है, बाकी गलत है। उदयपुर सिटी पैलेस के राजस्थान के स्थापत्य अजूबों यानी मार्बल में से एक है जो तट पर शांतिपूर्वक स्थित है। दूध तलाई झील, पिछोला झील, फतेह सागर झील, रंग सागर झील। उदयपुर सिटी पैलेस के राजस्थान के स्थापत्य अजूबों में से एक है जो किस तट पर शांतिपूर्वक स्थित है, तो ये आपको मिलेगी कहां पर है? सिटी पैलेस पिछोला झील, पिछोला झील उदयपुर में है। कहां पर है? उदयपुर में। बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि राजस्थान की कौन सी शैली श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी चित्रकला पर आधारित प्राचीन संग्रह है? कौन सी शैली है? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी चित्रकला पर आधारित प्राचीन संग्रह है। मेवाड़, मारवाड़, हाड़ौती या ढूंढाड़, तो ये मेवाड़ की है। ए आंसर अपना राइट हो जाएगा। श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी चित्रकला ये जो ग्रंथ है साथियों, ये मेवाड़ के किस शासक के समय चित्रित किया गया ये बताओ देंगे। उस समय मेवाड़ का शासक कौन था? हम पढ़ चुके हैं मेवाड़ के इतिहास में ना, बताओ दे, कमेंट करो। निम्न में से कौन सी कपड़े के विभिन्न टुकड़ों से सुंदर और सजावटी वस्तु बनाने की प्राचीन तकनीकी है? आरी, एप्लिक, जरदोजी या केचो। कौन सी कपड़े के विभिन्न टुकड़ों से सुंदर और सजावटी वस्तु बनाने की प्राचीन तकनीक है? यह है एप्लिक। एप्लिक बी आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? गर्दन, सिर, माथा या कान? तो चंपाकली आभूषण पहना जाता है साथियों गर्दन में।
किस समारोह में किसी देवता या देवी के सामने छोटे बच्चों के बाल पहली बार काटे जाते हैं? बढ़ार, आख्या, जड़ूला या समेला। किस समारोह में छोटे बच्चों के बाल सबसे पहले काटे जाते हैं तो उस समारोह को कहा जाता है जड़ूला। क्या कहते हैं भाई? जड़ूला कहा जाता है ना राजस्थानी में, मारवाड़ी में जड़ूला कहा जाता है। किस त्योहार पर घूमर नृत्य का आयोजन होता है? दशहरा, गणगौर, तीज या दीपावली। घूमर नृत्य कब किया जाता है साथियों? हमारी घूमर छह नखराणी गणगौर पर, गणगौर पर किया जाता है। राजस्थान के कौन से क्षेत्र में क्षेत्र शुक्ला पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है? राजस्थान के कौन से क्षेत्र में मनाई जाती है? क्षेत्र नहीं क्षेत्र। राजस्थान के कौन से क्षेत्र में चैत्र शुक्ला पंचमी को, कौन सा महीना है? चैत्र, पहला महीना है हिंदी का, है ना। चैत्र शुक्ला पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है। नाथद्वारा, उदयपुर, बूंदी या जोधपुर। तो कहां पर? नाथद्वारा राजसमंद में। तो ए आंसर अपना राइट हो जाएगा। राजस्थान के उमर फारूक मेवाती का संबंध किस क्षेत्र से था? पर्यावरण, संगीत, खेल, चिकित्सा विज्ञान। राजस्थान के उमर फारूक मेवाती का संबंध किस क्षेत्र से था? तो इसका संबंध रहा है संगीत के क्षेत्र से। संगीत बड़ा अच्छा बजाते थे। पाबूजी तथा डूंगर जी के भोपे किस वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं? रावण हत्ता, इकतारा, मांदल या इनमें से कोई नहीं। पाबूजी तथा डूंगर जी के भोपे किस वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं साथियों? तो ये साथियों करते हैं रावण हत्या वाद्य यंत्र का प्रयोग। फड़ बांसते हैं पाबूजी के भोपे, है ना। तो आज की क्लास में इतने ही सवाल है, सही 105 सवाल है। तो कितने आपके राइट हुए कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं हम नेक्स्ट अगली क्लास में। धन्यवाद, जय हिंद।